तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं अपने acer nitro 5 2022 वाले मॉडल की इनसाइड क्लीनिंग। स्पेशली इसके हीट सिंक पे जो फैंस हैं उनकी हम क्लीनिंग करेंगे इन डेप्थ। कैसे करना है, क्या कुछ सारे कुछ स्टेप हैं आपको देखने को मिलेगा। आपको बता दूं इस वीडियो को मैंने लैपटॉप को छः महीने यूज करने के बाद इसकी क्लीनिंग वीडियो शूट की थी। हाँ, थोड़ा सा देर हो गया इसको एडिट करके अपलोड करने में, फिलहाल आज कर रहा हूँ। आपको बता दूं इस लैपटॉप का in depth long term review से एक साल से ज़्यादा समय तक यूज करने के बाद आने वाला है चैनल पर, तो सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाना। ये भी आपको बता दूं कि इस लैपटॉप के बैक पैनल को आप किस तरीके से इजीली ओपन कर सकते हैं, किस तरीके से इसमें रैम और एसएसडी को आप अपग्रेड कर सकते हैं, उससे रिलेटेड मैंने चैनल पे ऑलरेडी कई सारे videos मैंने बनाए हैं, जाके देख लेना या फिर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जैसे ही आप लैपटॉप को ओपन करते हो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसके जो कूलिंग फैंस है उस पर किस तरीके से बैडली बिल्कुल डस्ट यहाँ पे जम गया है। और जैसे कि इस लैपटॉप में हीटिंग के इशूज भी हैं, इसका सीपीयू बहुत ज़्यादा हीट होता है, तो हीट सिंक के फैन को क्लीन होना जरूरी है। क्लीनिंग के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ ये सॉफ्ट सा ब्रश, जो कि मैंने अपने लेंस क्लीनिंग किट से लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो इसके जरिए जो आपके कूलिंग फैन के ब्लेड्स हैं उसके अंदर जो डस्ट जमा है उसको बिल्कुल जेंटली आपको यहाँ से निकालना है, वाइप करना है फिंगर से फैन को कुछ इस तरीके से रोटेट करके घुमा घुमा के। उसके बाद आप जो लेंस क्लीनिंग किट में आपका ये ब्लोअर आता है, इसके इस्तेमाल से आप जो डस्ट यहाँ पे आपने साफ किया उसको ब्लो करके जो एग्जॉस्ट पोर्ट है वहाँ से निकाल सकते हैं। और अभी देखिए यहाँ पे काफ़ी हद तक हमारा फैन का ब्लेड साफ हो गया है। ये स्टेप आपको कई बार दोहराना है। अगेन आपको ब्रश से डस्ट को निकालना है फैन के ब्लेड से और अगेन ब्लो कर देना है अपने ब्लोअर से दोनों ही साइड से। यहाँ पे दो एग्जॉस्ट पोर्ट हैं एक फैन में, तो दोनों तरफ से आपको डायरेक्शन के हिसाब से ब्लो करना है। तो इस साइड का फ़ैन तो हमारा देखिए कम्प्लीटली क्लीन हो गया है। आ जाते हैं दूसरे फ़ैन की तरफ, देख सकते हैं किस हद तक यहाँ पे डस्ट जमा है। और जब इतनी डस्ट आपके cooling fan, heatsink cooling fan में जमा होगी तो कहाँ से लैपटॉप आपका कूल डाउन होगा। और इस तरीके से नहीं, आपको थोड़ा सा फिंगर से टच करना होगा फ़ैन की ब्लेड्स को, उसके बाद आपको आसानी होगी साफ़ करने में। रोटेट करके आप क्लीन करो। अगेन ये देखिए ब्लो करने पे कितना ज़्यादा डस्ट निकला है। तो लगातार ब्लो करें जब तक कि सारे डस्ट जो आपने क्लीन किए हैं वो निकल ना जाए। उसके बाद अगेन आपको वही ब्रश से क्लीनिंग करनी है, अगेन ब्लो करना है और सारे स्टेप तब तक फॉलो करने हैं जब तक कि आपको कंफर्म ना हो जाए कि फ़ैन के ब्लेड्स बिल्कुल क्लियर हो गए हैं। तो अभी यहाँ पे ये वाले फ़ैन की भी क्लीनिंग हो गई है कंप्लीट। लास्ट में आपको जो मदरबोर्ड पे और अदर एरियाज पे जितने भी डस्ट हैं उसको ब्रश के जरिए क्लीन कर लेना है। इधर राइट साइड वाला हमारा कूलिंग फैन का ब्लेड्स देखिए बिल्कुल आर पार साफ दिखाई दे रहा है अभी, और ये लेफ्ट साइड वाला अभी ये अच्छे से परफॉर्म करेगा, नॉइज भी कम करेगा, साथ ही कूल डाउन करेगा लैपटॉप को कहीं ज़्यादा तेजी से। इसके बाद लैपटॉप के बैक पैनल की जितनी सारी ग्रिल लगी है वहाँ पे भी डस्ट जमा होता है, उसको भी ब्रश के जरिए, ब्लोअर के जरिए साफ कर लेना। उसके बाद ही इसको बंद करना, क्लोज करके स्क्रू टाइट करना। तो ये था सारा कुछ इस लैपटॉप की इनसाइड कूलिंग फैन की क्लीनिंग। शायद वीडियो आपको पसंद आएगा, अगर हाँ तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।